कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे और आप लोगों ने भी दिवाली खूब अच्छे से सेलिब्रेट किया होगा अपनी फैमिली के साथ। तो आज है छोटी दिवाली और मैं निकल पड़ी हूँ तैयार होके पटाखे लेने के लिए, क्योंकि आ, सारी चीज़ें तो मेरी हो चुकी थी, सब डेकोरेशन वगैरह मैंने कर दिया था। और पटाखे हम नहीं लेते हैं, हम लेते हैं फूलझड़ी और बच्चों के लिए पॉपअप्स वगैरह, तो वही हम देख रहे थे, सारी चीज़ें पसंद कर रहे थे। तो देखिए कितनी बड़ी बड़ी दुकानें लगी हुई हैं पटाखों की और एक हमारे यहाँ पे ओपन फील्ड है, वहीं पे लगता है। मार्केट में पटाखे अलाउड नहीं है बेचना, तो बस हम आ गए थे यहाँ पे पटाखों की दुकान पे और बस ऐसे ही देख रहे थे कि क्या लें क्या ना लें। तो हमने ढेर सारी फूल झड़ियाँ ली और बच्चों के लिए कुछ खिलौने वगैरह लिए, यहीं पे थोड़ी शॉप वगैरह थी तो वहाँ से हमने लिया। फिर हम आ गए मंदिर का सामान लेने के लिए। तो देखिए ये इसको क्या भी क्या बोलते हैं पता नहीं, लेकिन मुझे ये बहुत सुंदर लगता है, तो बस मैंने उसको लिया। और ये लक्ष्मी जी को जो माला चढ़ता है और दिवाली वाले दिन जितनी भी माले फूल की ज़रूरत होती है वो हमने एक दिन पहले ही लेके रख लिया था, क्योंकि दिवाली वाले दिन टाइम नहीं मिलता है मार्केट जाने का और आपको दोपहर तक पूरा डेकोरेशन भी करना रहता है मंदिर का। तो बस मैंने सारी चीज़ें ले ली। मैं भाभी से पूछ रही थी कि ये माले का क्या काम होता है, ये फल का क्या काम होता है। भाभी बता रही थी कि ये माला इन भगवान को चढ़ाते हैं, उनको चढ़ाते हैं। तो बस मैं भाभी से पूछ पूछ के सारी चीज़ें ले रही थी। फिर भाभी ने बोला कि बर्फ़ी भी ले लेते हैं, ये भी चढ़ाई जाती है। तो बस हमने बर्फ़ी लिया और बीच बीच में हमारी कॉमेडी और हमारी हँसी मजाक चलती रहती है। तो ये देखिए हो गई है हमारी भरपूर शॉपिंग, पटाखे, दिवाली और मंदिर के डेकोरेशन का सामान, भगवान जी को चढ़ाने के लिए मिठाइयाँ, फूल, माला, सब कुछ हो चुका है। और बस अगले दिन आ चुकी है दिवाली। ये दिवाली के दिन सुबह सुबह का है। मेरी जो हेल्पर है, हाउस हेल्पर, तो मैंने उसे उसका दिवाली का पूरा जो भी है गिफ्ट उसको दे दिया। उसके बाद मेरी बिटिया रानी उठ के आई हैं ग्यारह बजे। हम कर्टन्स वगैरह लगा रहे थे, तो मैंने सबसे पहले अपनी बिटिया रानी का आशीर्वाद लिया। फ्रेंड्स मैं देखिए कि आज दिवाली है, आज भी काम नहीं ख़त्म हुआ है, काम जो है कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। इतने दिन से हम लोग लगे थे, फिर भी आज के दिन भी काम। फिर देखिए मैं आ गई अपने बेटी के मंदिर को डेकोरेट करने के लिए, जो मैंने आपको दिखाया था उसका मिट्टी का छोटा सा घर मैंने बनाया। फिर मैंने गेट पे शुभ लाभ बनाया। उसके बाद ये मेरी एक और हाउस हेल्पर है जो मेरी मदद करती हैं खाना पीना में, तो बस फिर मैंने उन्हें भी उनका दिवाली गिफ्ट दिया। फिर देखिए अब बारी आ गई है मेरे रंगोली बनाने की। और फ्रेंड धूप इतनी ज़्यादा है, मैं आपको बताऊं, मैं सच बता रही हूँ, मैं रंगोली बनाने में मेरा एक हाथ बिल्कुल टैन हो गया। देखिए मैं कितने दुपट्टे से कवर किया है मैंने, लेकिन फिर भी टैनिंग हो गई मुझे। तो रंगोली बनाने में सबसे ज़्यादा टाइम लग जाता है यार, दो ढाई घंटे रंगोली में लग जाते हैं। इतना कुछ करने में देखिए मुझे बच गया है तीन। फिर मैं आ गई अपने चौकी को सजाने के लिए, तो फटाफट मैंने अपना जो मुझे जैसा मैंने डेकोरेशन सोचा था कि मुझे मंदिर सजाना है, चौकी करना है, तो बस फटाफट मैं आ गई अपने चौकी और अपने मंदिर को सजाने के लिए, चौकी को लगाने के लिए। देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ कि थोड़े थोड़े मिनट क्या डेकोरेशन की है। अभी मैं आपको फाइनल लुक भी दिखाऊँगी। तो दिवाली वाला दिन जो होता है ना, वो बहुत हेक्टिक होता है। आपको टाइम ही नहीं मिल पाता है। आप कितने भी सुबह उठ जाओ, मैं तो छः बजे उठ गई थी और ये देखिए कितना सामान अभी फैला हुआ। देखिए रोज़ पेटल्स और ये गेंदे की पंखुड़ियाँ मैंने तोड़ के रख रख ली है पहले से। अभी मुझे अपने पैसेज का डेकोरेशन करना है तो बस मैंने मंदिर को अपने पूरा एकदम फाइनल एकदम डेकोरेट कर दिया। फिर मैं आ गई अपने पैसेज की तरफ़ तो पति देव ने भी मेरी थोड़ी मोड़ी मदद कर दी। मैंने बोला, थोड़ी मोड़ी मेरी आप मदद कर दोगे तो उससे मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। फिर मैं दौड़ के आ गई मंदिर में अपने जो डॉटर के लिए मैंने मंदिर बनाया, फिर मैं वहाँ आ गई। वहाँ भी मुझे डेकोरेट करना था, वहाँ भी मुझे स्वास्तिक वगैरह बनाना था और गेंदे वगैरह लगाने थे। तो फिर मैं वहाँ आ गई तो मैंने मंदिर कर लिया, पैसेज कर लिया, अपनी बेटी का घर वाला जो है उसको भी कर लिया। यहाँ पे भी थोड़ी मोड़ी पतिदेव ने मेरी हेल्प की। तब से देखिए आ गए मेरे छोटे भैया मतलब मेरे से बड़े हैं, मेरे दो भाई हैं तो ये मेरे छोटे भैया हैं, ये लखनऊ रहते हैं। तो ये भैया आ गए मेरा दिवाली गिफ्ट लेकर और पापा आ गए। पापा भी देखिए लखनऊ गए थे भैया लोग के पास, तो मैं भी पापा से मिली हूँ पंद्रह दिन बाद। तो पापा आ गए, पापा को देख के और भैया को देख के तो मुझे इतनी खुशी मिली ना, मेरा दिवाली ऐसे ही मन गया। उनको देख के मुझे जो खुशी मिली कि मैं क्या ही बताऊँ। बस ये सब करने में देखिए मुझे बच गए सात और मैं फटाफट आ गई रेडी होने के लिए। मैं रेडी हो रही हूँ, घड़ी देख रही हूँ, रेडी हो रही हूँ, घड़ी देख रही हूँ। सब कुछ करने में मुझे सात से साढ़े सात बज गया। फिर मैं दौड़ के आ गई मंदिर पूजा करने के लिए। बस मैं बैठ गई हूँ पूजा करने के लिए। और ये देखिए मेरे भगवान जी लोग भी बिल्कुल सच धज गए हैं, कितने सुंदर लग रहे हैं। और मेरा मंदिर तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और ये देखिए मेरे भगवान जी को, मेरी माँ लक्ष्मी को, मेरे देखिए कि कितने ही सब लोग सुंदर लग रहे हैं। तो बस ये रहा मेरा मंदिर का फाइनल लुक और अब मैं आ गई हूँ पूजा करने के लिए। फ्रेंड, और मेरा भी फाइनल लुक देख लीजिए और आप बताइएगा ज़रूर कि आपको मेरे मंदिर का डेकोरेशन कैसा लगा और आपको मेरे घर का कौन सा डेकोरेशन ज़्यादा अच्छा लगा। मैं अभी आपको सारा घर दिखाऊंगी तो मुझे ज़रूर बताइएगा और आप बताइएगा कि आपको मेरा लुक कैसा लगा। फ्रेंड्स, तो देखिए मेरी पूजा हो गई है, मेरी पूजा हो गई, सब कुछ मैंने विधि विधान से कर लिया। अब ये देखिए मेरे घर का, ये देखिए मेरा मेन एंट्रेंस है, ये देखिए मेरे गेट की डेकोरेशन। मैं आपको सारी डेकोरेशन दिखाती हूँ वन बाय वन, आप बताइएगा कि आपको कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। ये देखिए ये मेरे एंट्री पे ये मेरा डेकोरेशन है। उसके बाद आता है मेरा बहुत ही खूबसूरत, मेरा बेस्ट डेकोरेशन जो मुझे लगा है ना, एक तो देखिए ये रंगोली है, इस रंगोली से भी ज़्यादा मुझे पसंद है ये वाली रंगोली और ये जो मिट्टी का घर है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं इसको देख देख के इतना खुश होती हूँ। मैं रोज़ सुबह उठती हूँ, सबसे पहले जाके मिट्टी के घर को देखती हूँ, डेली मैं जाती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है इसको देख के। और ये रहा मेरा दूसरा चौथा जो भी डेकोरेशन है। सो बस ये अब चलते हैं अपने पैसेज में। तो ये देखिए ये है मेरे पैसेज का एंट्रेंस, फिर ये रहा मेरा मंदिर और अभी मैं आपको दिखाऊंगी अपना पैसेज फिर से। तो यहाँ से एंट्री करते हैं और ये रहा मेरा पूरा पैसेज जिसको मैंने पूरा फूलों, लड़ियों और क्या बोलते हैं, दियाज वगैरह से पूरा सजा दिया है। वो देखिए मैंने आपको अंधेरे में दिखाया था, अब मैं आपको लाइट ऑन करके दिखाती हूँ। फ्रेंड्स तो आप बताइएगा कि आपने क्या किया इस बार दिवाली पे। ये देखिए मेरी सीढ़ी की रेलिंग जिसको मैंने बहुत ही खूबसूरत सजा दिया है। आप कहाँ कहाँ जाते हो दिवाली पे, कहाँ पूजा करते हो, क्या करते हो, कैसे करते हो, मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये रहा मेरा प्लॉट, तो मैं अपने प्लॉट पे भी दिया रखने आ गई। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए so please do like share and subscribe to my YouTube channel which is Priyanka Passion. तो देखिए मैं आ गई हूँ सबसे पहले पूजा करने के बाद मैं आई हूँ अपने प्लॉट पे दिया रखने के लिए। उसके बाद मैं जाऊँगी मम्मी के घर, जहाँ मेरी भतीजी देखिए दौड़ के आई है कि बुआ हम कब से आपका वेट कर रहे थे। ये रहा मेरे मम्मी का घर और ये मम्मी का घर नहीं, मम्मी का गार्डन एरिया है। देखिए कितना ही खूबसूरत डेकोरेशन किया है मेरी भाभी और मम्मी लोग ने मिलके। ये देखिए ये मेरे आ, मम्मी पापा के गार्डन एरिया का पूरा डेकोरेशन है। बहुत ही खूबसूरत डेकोरेट हुआ था, बहुत सुंदर लग रहा था। ये देखिए कितनी बड़ी सी रंगोली है और ये सारी चीज़ें। फ्रेंड्स मैं ना अभी थोड़ी देर पहले सो कर उठी हूँ, इसलिए आपको मेरी वॉइस थोड़ी सी चेंज लग रही होगी, बट मैंने बोला आज मैं वॉइस ओवरिंग करके डाल देती हूँ। ये रहे पापा और ये रहे बड़े भैया, वो रहे छोटे भैया सब, और ये रही मम्मी जो भाभी से मिल रही हैं। अब अंदर चलती हूँ, बाकी भाभियों से मिलवाती हूँ। ये रही अंदर मेरी दो और भाभी लोग, और देखिए ये रहे मेरे जिगर के टुकड़े बच्चे, और ये रही देखिए मेरी एक भतीजी जो भैया है ना बता रहे थे मैं आए थे, वो लखनऊ वाले भैया की बेटी। और ये देखिए मैं बच्चों के लिए गिफ्ट्स लेकर आई थी। बच्चे देखिए कैसे हाथ आगे करके बैठे, कितने नादान होते हैं बच्चे यार, मतलब मैं क्या ही बताऊँ, वो कितने भोले हैं। देखिए कैसे बैठे हैं गिफ्ट्स के नाम पे हाथ को आगे करके बैठे हैं। जबकि बच्चों के साथ क्या होता है, आप उनके पास कितनी भी चीज़ें रहें, कितना भी आप उनको दो, कितना भी रखे रहें, लेकिन गिफ्ट के नाम पे उनकी जो खुशी होती है चेहरे पे ना, वो अलग होती है। तो मैं सबके लिए लेकर आई थी दिवाली गिफ्ट, और देखिए सबने अपना दिवाली गिफ्ट अपना यूज़ भी कर लिया है। मैं लेके आई थी अपने भतीजियों के लिए हेडफोन, अपनी बेटी के लिए ये मोबाइल फ़ोन, और अपनी छोटी वाली भतीजी के लिए लाई हूँ, जैसी वो क्यूट सी डॉल है ना, मैं उसके लिए बिल्कुल उसके जैसी डॉल लेकर आई थी। तो देखिए उसकी डॉल, उसने इतनी क्यूटली बोला thank you बुआ। अभी वो बहुत छोटी है ना, तो देखिए बस thank you बुआ, बहुत ज़्यादा खुश। उसके बाद फिर हमने आ गए, हमने कहा कि चलिए कुछ हम भी अपना फ़ोटो सेशन करा लेते हैं। तो देखिए हमारा फ़ोटो सेशन चल रहा है। फिर हमने खूब भर भर के डांस किया, जो कि आपने मेरे शॉर्ट्स में देखा ही होगा। तो ये चल रही है हमारी दिवाली सेलिब्रेशन, हमारा दिवाली धमाल चल रहा है फ्रेंड्स। और धमाल के नाम पे देखिए ये रहा पटाखों का धमाल। फिर इतना करने में हमें बज गए रात के साढ़े बारह। हमने किया डिनर, और इतना टेस्टी खाना बना था कि मैं क्या ही बताऊँ, ज़बरदस्त खाना बना था, मज़ा आ गया यार। जब आप एकदम थके रहो और आपके सामने इतना टेस्टी खाना आ जाता है ना, पूरी थकावट दूर रहती है। फिर हम आ गए बड़ी भाभी के घर, भैया से नहीं मिले थे तो हम भैया से मिलने आ गए। तो ये रहे देखिए हमारे भैया।
तो बस मैंने भैया को बोला, भैया आपको हाई करना पड़ेगा। देखिए भैया कैसे हाई कर रही है ना, बहुत ही मतलब सीधे साधे और बहुत ही प्यारे वाले भैया है हमारे। और देखिए भैया के लिए हम लोग मिठाई लेकर आए थे तो भैया मिठाई खा के तुरंत उसका फीडबैक भी दे रहे हैं कि हाँ बहुत अच्छा है। तो देखिए भैया ने मिठाई खा लिया। अब ये रहा दिवाली के अगले दिन का वीडियो, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा था कि एक तारीख को भी दिवाली है तो हमने कहा क्यों ना थोड़ा दिवाली सेलिब्रेशन आज भी कर लिया जाए। मैं हो गई रेडी, पतिदेव हो गए रेडी और बिटिया को देखिए आलस आ रहा है रेडी होने में। तो पतिदेव उसको कर रहे हैं रेडी, तब से मैं आ गई मंदिर में पूजा करने के लिए, क्योंकि आज भी दिवाली कहा जा रहा था कि है तो मैंने कहा क्यों ना आज भी थोड़ी पूजा कर देते हैं। तो मैंने फटाफट मंदिर पे पूजा की, फिर अपने बेटों के मंदिर पे पूजा की, फिर हम आ गए छत पे, हमें कैंडल्स लगाने थे। देखिए अगल बगल क्या धमाल हो रहा है। तो फिर हमने कैंडल्स लगाए हैं और देखिए कि ये मेरे घर से बाहर का जो लुक दिख रहा है, बाकी लोगों का घर। दिवाली पे यार इतना सुंदर लगता है, जब सब लोग सजाए रहते हैं ना तो बहुत खूबसूरत लगता है। और ये आ गई हमारी बड़ी भाभी भाभी ने भी कैंडल्स लगाने में हमारी मदद की। सो फिर हमने ढेर सारे ये जो छुरछुरिया, पटाखे, अनार, चक, चकली जो भी होता है, ये हमने सब जलाया। और देखिए मेरी बिटिया भी जला रही है, उसको कितना ज़्यादा मज़ा आ रहा है, पूछिए मत। बस फिर मैं आपको अपने घर का एक बार बाहर से लुक दिखा दूँ। यार मैंने बहुत मेहनत से पूरे घर को डेकोरेट किया, तो ये देखिए मेरे घर का फाइनल लुक बाहर से। फिर ये रही भाभी पॉपअप फोड़ते हुए। फिर हम आ गए, मेरा भतीजा था ना, मैं उसे दिवाली के दिन गिफ्ट नहीं दे पाई थी, तो मैं आ गई अपने भतीजे के पास उसको गिफ्ट देने के लिए। फिर भैया ने भी मेरी बेटी को मुझे गिफ्ट दिया, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो कैसा लगा मेरा वीडियो बताइएगा ज़रूर। तब तक खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए।